नमस्कार दोस्तों, मैं Rakesh Kumar. हमारे देश के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। कल एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में, एक हेलीकॉप्टर क्रैश में उनकी मौत हो चुकी है। उनके साथ चौदह लोग और सवार थे, जिनमें उनकी पत्नी सहित तेरह लोगों की मौत हो चुकी है। इस खबर की पुष्टि हो चुकी है, जबकि उनके साथ मौजूदा ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह की हालत काफ़ी गंभीर बताई जा रही है। वहीं पर आपके मन में जो सवाल हैं उन्हीं का मैं जवाब देने आया हूं, उन्हीं सवालों को पूछने आया हूं। ऐसी कौन सी खामी थी जिसके कारण हमारे सेना प्रमुख की इस प्रकार से मौत हो जाती है? आपके भी मन में सवाल होंगे, आप भी कुछ पूछना चाहते होंगे, मैं भी कुछ पूछना चाहता हूं। आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे। वहीं पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और हमारे पड़ोसी देश क्या सोच रहे होंगे कि भारत के बारे में, कि उनके खुद के सेनापति जो उनके सेना प्रमुख है उनको वो एक प्रकार से 50 या 100 किलोमीटर की हवाई यात्रा नहीं करा पा रहे हैं सुरक्षित, तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, कहाँ कमी आ रही है, उस पर हम चर्चा करने वाले हैं। यह सवाल सुधीर चौधरी ने भी उठाया है कि अगर हम अपने सेनापति को सुरक्षित यात्रा नहीं दे सकते और हेलीकॉप्टर से क्रैश हो जाते हैं, तो अगर इसी हेलीकॉप्टर के माध्यम से युद्ध करेंगे तो आप सोच सकते हैं कि कैसे हालात होंगे। आपके मन में सबसे बड़ा सवाल उठ रहा होगा कि ऐसा कौन सा हेलीकॉप्टर है जिसे वो यात्रा कर रहे थे और हमारे सेना प्रमुख क्रैश हो जाती है, उनकी मौत हो जाती है। जी हाँ, ये कोई साधारण हेलीकॉप्टर नहीं है जिसमें हमारे सेना प्रमुख यात्रा कर रहे थे, हवाई यात्रा कर रहे थे। ये हेलीकॉप्टर Mi17V5 हेलिकॉप्टर है जिसको वीवीआईपी कहा जाता है, जिसमें देश के प्रधानमंत्री, देश के राष्ट्रपति और देश के रक्षा मंत्री भी इसमें यात्रा करते हैं। और यह एक अत्याधुनिक और सुरक्षित हेलीकॉप्टर है और हमारी वायुसेना की इसको रीढ़ भी कहा जाता है। और इस हेलीकॉप्टर की खूबियां सुनेंगे तो आप भी जान पाएंगे कि जिस कारण हमारे सेना प्रमुख इससे यात्रा कर रहे थे और देश के प्रधानमंत्री भी इससे यात्रा करते हैं, तो इतना विश्वसनीय यह क्यों है, यह भी आप जानना चाहेंगे। और आप यह भी जानना चाहेंगे कि अगर इनकी इतनी खूबियां हैं तो आज के समय में जब हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ तो वहाँ पर कौन से ऐसे हालात हो गए थे जिसके कारण हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। मैं आपको इस हेलीकॉप्टर की खासियत बता देता हूं और आपके सवाल भी इसके साथ में आते जाएंगे। यह एक एडवांस मिलिट्री ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर है जिसके ज़रिए सेना को भी भेजा जाता है और इसके ज़रिए रेस्क्यू भी किए जाते हैं। और इस हेलीकॉप्टर की सबसे बड़ी यही खासियत है कि इसके अंदर दो इंजन लगे होते हैं। अगर एक बंद भी हो जाता है तो दूसरे इंजन के सहारे उड़ा जा सकता है और आसानी के साथ लैंड भी किया जा सकता है। और इस हेलीकॉप्टर की ये भी खासियत है कि यह दिन और रात में भी उड़ सकता है या ख़राब मौसम में भी उड़ सकता है। यही कारण है कि बाढ़ जैसे हालात में भी यह रेस्क्यू करने का इसको काम में लिया जाता है। और यह हेलीकॉप्टर सेना को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने और साथ में गोला बारूद भी ये ले जा सकता है और गोला बारूद और मिसाइलें लगाकर इसे दुश्मनों पर भी वार किया जा सकता है। और इसकी बॉडी काफ़ी मजबूत बनाई गई होती है, जिसके ज़रिए यानी कुछ आम अगर इस पर किसी भी प्रकार से हथियार से हमला होता है तो कोई भी असर नहीं होता है। ये इनकी सबसे बड़ी खासियत है। तो अब आप पूछेंगे कि वहाँ पर क्या इतना ख़राब मौसम था, क्या धुंध थी जिसके कारण सूचना आ रही कि ख़राब मौसम था जिसके कारण यह दुर्घटना हो गई। तो क्या इतना ख़राब मौसम था कि यह हेलीकॉप्टर जिस खासियत के साथ जिसको इस्तेमाल किया जाता है यह काम नहीं करा? ये सबसे बड़े सवाल खड़े होता है, क्योंकि यह हेलीकॉप्टर रेगिस्तान या फिर बर्फीले इलाके जहां कहीं भी विपरीत मौसम हो यह वहां पर आसानी से काम करता है। इसी कारण इसका इस्तेमाल रेस्क्यू में किया जाता है और कहीं पर जंगलों में आग लगती है तो भी इस हेलीकॉप्टर के ज़रिए आग बुझाई जाती है। ये इस हेलीकॉप्टर की सबसे बड़ी खासियत है। और इस हेलीकॉप्टर को एक रूसी हेलीकॉप्टर कंपनी कजान बनाती है और यह हेलीकॉप्टर हम ही नहीं बल्कि 60 देश इस्तेमाल करते हैं और 60 देशों में 12,000 से ज़्यादा हेलीकॉप्टर है जो तमाम देश इस्तेमाल कर रहे हैं और भारत भी 200 से ज़्यादा हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करता है। और इस हेलीकॉप्टर पर इतना विश्वास किया जाता है कि देश के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री भी इसे यात्रा करते हैं। और यह हेलीकॉप्टर 6000 मीटर की ऊंचाई तक उड़ सकता है और यह हेलीकॉप्टर 230 से 280 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकता है। वहीं पर तीन क्रू मेंबर के साथ यह 36 लोगों को इसमें सवार किया जा सकता है और यह छत्तीस हज़ार किलोमीटर का भार भी ढो सकता है। अब सबसे बड़ा सवाल उठता है कि यह हेलीकॉप्टर क्रैश क्यों हुआ। इसके बारे में जांच के आदेश दे दिए गए हैं। वायुसेना ने भी कहा कि इसकी जांच हो रही है। वहीं पर यह हादसा क्यों हुआ, क्या मेंटेनेंस में कहीं दिक्कत थी या फिर पायलट में कहीं दिक्कत थी, ऐसा नहीं है। भारत का सबसे सर्वश्रेष्ठ पायलट इसको उड़ा रहा था। वहीं पर मैं आपको बता दूं कि इस हेलीकॉप्टर में कौन सी ऐसी दिक्कत थी या फिर कहीं बाहर से हमला हुआ है, इन सभी चीज़ों की जानकारी Black Box के ज़रिए आपको मिलेगी, क्योंकि Black Box इसके अंदर लगा होता है, यह सभी चीज़ों को बता देगा। और आज Black Box मिल चुका है, क्योंकि यह बॉक्स प्लेन का एक ज़रूरी हिस्सा होता है जिसका काम विमान की तमाम गतिविधियों को रिकॉर्ड करना होता है, इसलिए उसे फ्लाइट डाटा रिकॉर्डर भी कहते हैं। यह विमान के पिछले हिस्से में होता है। यह इंजन की आवाज़, इमरजेंसी अलार्म की आवाज़, केबिन और कॉकपिट की आवाज़ को रिकॉर्ड करता है ताकि यह पता चल सके कि हादसे के समय यह विमान का माहौल किस तरीके का था। और यह Black Box टाइटेनियम का बना होने के कारण काफ़ी मजबूत माना जाता है। इसे इसलिए मजबूत बनाया जाता है ताकि ऊंचाई से ज़मीन पर गिरे तो समुद्र के पानी में गिरने पर भी इसको कम से कम नुकसान होता है। और इसका यह भी काम होता है कि विमान की दिशा, ऊंचाई, ईंधन का स्तर, गति और केबिन का तापमान आदि को रिकॉर्ड करने का काम करता है। खास बात यह है कि Black Box को ग्यारह हज़ार सेल्सियस के तापमान को एक घंटे तक सहन कर सकता है। यह बिना बिजली के 30 दिन तक काम करता है। हादसे के बाद यह जहां पर भी गिरता है वहां लगातार 30 दिन तक आवाज़ और तरंगे निकालता रहता है। इसकी मदद से इसको खोज लिया जाता है और आज Black Box मिल चुका है। ये सभी सवाल आपके भी मन में रहे होंगे और आप यह भी जानना चाहेंगे कि इससे पहले यह जो इतना वीवीआईपी जो हेलीकॉप्टर है वह कितनी बार क्रैश हो चुका है और कितनी बार दुर्घटनाग्रस्त हो चुका है, तो मैं आपको बता देता हूं। 27 फरवरी साल 2019 में जम्मू और कश्मीर के वडगांव में Mi17 दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। इस हादसे में सात लोगों की मौत हुई थी। तीन अप्रैल को यह हादसा हुआ जिसमें सभी सवारी बच गए थे। वहीं पर 6 अक्टूबर 2017 में एक हादसा होता है जिसमें सात लोगों की मौत हो जाती है। 25 जून 2013 को उत्तराखंड में हादसा होता है जिसमें 20 सवार लोगों की मौत हो जाती है। 19 अप्रैल 2011 को एक हादसा होता है जिसमें 17 लोगों की मौत हो जाती है। 19 नवंबर 2010 को अरुणाचल प्रदेश में एक हादसा होता है जिसमें 12 लोगों की मौत हो जाती है। यही कारण है कि इसकी जांच होना ज़रूरी है कि आखिर ये हादसे क्यों हो रहे हैं और इतना सुरक्षित यह हेलीकॉप्टर माना जाता है कि यह क्रैशलेस हेलीकॉप्टर अगर क्रैश होता है उसके बाद भी सुरक्षित रहते हैं लोग। इस प्रकार का इसकी एक प्रकार से खूबियां बताई जाती है, इसकी खासियत बताई जाती है। तो तमाम खासियत कहाँ चली गई, ऐसा क्या हो गया जिसके कारण हमें अपना सेना प्रमुख खोना पड़ा और इसके अलावा भी बारह लोगों की मौत हो गई। उन सभी को हमारी ओर से विनम्र श्रद्धांजलि और आशा करते हैं कि आने वाले समय में इस प्रकार की दुर्घटना न हो, इस प्रकार के कदम उठाए जाएं, इस प्रकार की घटना न हो, हम यही आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपके मन में कोई भी सवाल हो तो वो भी ज़रूर पूछें। आज के लिए बस इतना ही।